अलो फ्राइन्स वेलकम गेंट वर्य यूटूब चैनल स्मास्टड़ी आज है बारा मई 2019 और आज हम बात करेंगे गवर्मेंट जॉब न्यूज के बारे में ठीक है एचपी प्लस इंडिया के कुछ एक फॉर्म जो निकले हैं उनके बारे में इंपोर्टेंट जो फॉर्म है इसकी जो स्टार्टिंग डेट है और चलेंगे 26 मई 2019 जो है लास्ट डेट है फीस की वहां पर बात करें तो फीस जो है जनरल यानि जर्व और OBC के लिए रखी गई है साड़े साथ सो और SC और ST के लिए कोई फीस नहीं है और वहीं पर अगर क्वैलिफिकेशन की बात करें तो क्वैलिफिकेशन जो है अलग लग होईगी इनके लिए ठीक है तो आप इसके ओफिस्यल जो भी नोटिफिकेशन है उसे जरूर एक बार देख लीजीगा एज की बात करें तो एज जो है 21 से 25 एक्किस से 35 जो है जनरल के लिए है बकिए सेस्ट के लिए एक्टेंशन है 25 साल का और अप्लाई फोर्म जो है ओनलाइन अप्लाई होगा ओफिस्यल वेबसाइट पर ना वाइड की नेक्स देखते हैं दीगे नेक्स जो डिपार्टमेंट है वह है ओर्डेंस फैक्टरी वोर्ड ठीक है इसमें जो है चार्जमैन की पोस्ट निकली है टोटल नंबर पोस्ट की बात करें तो 1749 जो है इसकी टोटल नंबर पोस्ट है स्टार्टिंग डेट इसकी 10 मई 2019 से फोर्म फिलब होना शुरू हो चुके हैं और 9 जून 2019 तक जो है इसके फोर्म चलेंगे इसमें जो है ग्रेजुट डिगरी इंजिनिरिंग इंजिनिरिंग में आपको जो इसकी बात करें तो 18-27 जनरल के लिए ऐसी स्ट के लिए फिट से एक्टेंशन ठीक है फीस की बात करें फीस जो है सौर पर रखी गई है और और वीसी के लिए जबकि 50 रखी गई है ऐसी और एस्ट के लिए इसका विजो फॉर्म ओनलाइन फिलब होगा इनकी ओफिसियल वे 2019 तक इसकी जो फीस रखी है जनरल और वीसी के लिए और रखी गई है सोर पया और स्ट के लिए कोई फीस नहीं है क्वालिफिकेशन जो है सिंपल आप टैंथ पास होने चाहिए इसके लिए और एज रखी है 18-25 साल जनरल के लिए स्ट के लिए एक्स्टेंसर मिलेगा इसे पर से अप्लाई कर सकते हो नेक्स देखते हैं दिखिए उससे पहले अगर आपने चैनल हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइक को जुरूर दुबाईगा ताकि जो भी एजुकेशनल अपडेट जाएगा वह आप तक जल्दी से जल्दी पहुंशता रहें जो यू पीयसी ठीक है इसमें जो है सी आपी एफ अपी जो है अलग अलग ट्पार्टमेंट में वेकेंसी आई है इसमें टोटल नंबर ओफ वेकेंसी की बात करें तो थीन सुतेज पोस्ट आही है टोटल पीस ज जनरल के लिए जो है एज लिम्ट रखी है 20 से 25 और सेस्ट के लिए जो एक्स्टेंशन होगा क्वालिफिकेशन जो है आपके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए और इसके लिए भी आप अपलाई करेंगे तो ओनलाइन अपलाई करोगे यूपीस्टी की ओफिस्यल के लिए बाकि किसी के लिए कोई फिस्ट नहीं है निल है स्टार्टिंग डेट जो है इसकी हो है 18 मई 2019 और लास्ट डेट होगी 29 मई 2019 ठीक है इसका एज का क्राइटेरिया क्वालिफिकेशन क्या है वह आप ऑफिस्यल वेबसाइट पे या जो भी इसकी ऑफिस्यल नोटिफ इस तरह से कुछ एक पोस्ट निकली है टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 37 37 पोस्टे हैं फिस की बात करें तो फिस वहीं पे जो है 400 पर रखी है जनरल के लिए और सी स्टी ओविसी के लिए 100 पर रखी गई है इसकी जो स्टार्टिंग डेट है और चार में से फोर्म फिलप होन है अलग लग रखी गई है इसकी ओफिसियल आप नोटिफिकेशन जुरूर पढ़ लिजीगा क्वालिफिकेशन वी जो है अलग लग होगी और इसे के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई करोगे एच पी पीएसी की ओफिसियल वेबसाइट पर नेक्स देखते हैं अब 60 प्लस ठीक है साथ से ज्यादा पोस्टे हैं स्टार्टिंग डेट इसकी सुरू हो चुकी है 24 अपरेल से फॉम फिलब हो रहे हैं और एंड चलेंगे 24 मई 2019 तक ठीक है जो है डिफ्रेंट्स रखी गई है अलग लग के लिए फॉरेस्ट गार्ड के लिए अलग है क्वालिफ की बात करें तो वहीं पर प्लस ठू पास कुछ एक पोस्ट के लिए पुछ एक पोस्ट के लिए डिग्री ठीक है कुछ के लिए जो आपके पास ब्यट होना जरूरी है टीचर वगएरा की जो पोस्टे हैं तो इसकी आप ओफिस्यल नोटिफिकेशन जरूर पढ़िएगा इसके लिए आप ओनलाइन जो है कंटोनमेंट बोर्ड की जो रुकूरूटमेंट साइट है वहाँ से अप्लाइक कर सकते हैं तो यह थे कुछ एक इंपोर्टेंट नोटिफिकेशन जो की आप महीने में भर सकते हैं I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो अपने फ्र watching us, have a good day